दोस्तो विराट कोली ने आईपील में एक ऐसा महा रिकोर्ड अपने नाम कर लिया है जिसे किसी भी बल्लेबाज के लिए दोना नाको चने चबाने जासा है दरसल दोस्तो आईपील दो है 30 का पचास्वा मुकाबला दिल्ली कैपिटल्स और रोयल चेलेंजर बैंगलोर के साथ खेला गया इस मैच में आर्सीबी के कप्तान फॉर्ब डुपलेसी ने टॉस जीता और पहले बल्लेबाजी का फैसला किया विराद कोली ने जैसे ही इस मैच में 12 रन बनाए उन्होंने आईपील का एक ऐसा रिकोर्ड अपने नाम कर लिया जो आज तक कोई भी बल्लेबाज ऐसा नहीं कर पाया है दरसल वो आईपील इतिहास के पहले ऐसे बल्लेबाज बन गये हैं जिन्होंने किसी एक टीम के लिए 7000 यह उसे अधिकरन बनाए है इस मैच से पहले कोली के नाम 6988 रन थे अब सबसे ज़्यादा आईपील रनों की लिस्ट में 7043 रनों के साथ पहले अस्थान पर हैं इनके बाद सिखा 56536 रनों के साथ दूसरे अस्थान पर काबिज है दोस्तो बिराट कोली का फॉम इस सीजन में बिहदी संदार आ रहा है उन्होंने अभी तक केवल 10 मैचों में 400 सोरो रन बनाए हैं इतना ही नहीं वो 6 और्ज़ा तक भी ठोक चुके हैं उनका इस सीजन में सरवार्धी कसकोर 82 रनों का है बागी दोस्तो आप बिराट कोली और रुहिस सर्मा में किसे एक बिस्टबल लिवाज मानते हो कमेंट में जरू बताइएगा